की है, क्या कहेंगे?
देखिए, कम्युनिस्ट पार्टी के नेता शत्रुघ्न बाबू ने चुनाव आयोग को पत्र लिखा है। मैं पूछना चाहता हूं, इंडी महागठबंधन से, कम्युनिस्ट पार्टी से, क्या जो आरोप उन्होंने हम पर मढ़ा है, लगाया है, कि क्या वो देशद्रोहियों को दोष देशद्रोहियों का वोट लेंगे? महागठबंधन बताए, कम्युनिस्ट पार्टी बताए, क्या पाकिस्तान प्रस्त दुश्मन देशों का जो है उसका वोट लेंगे? ये कम्युनिस्ट पार्टी बताए तो बिहार की जनता, बेगूसराय की जनता, देश की जनता सोचेगी ये कौन सी पार्टी आ गई है। हमें तो नहीं चाहिए देशद्रोहियों का वोट, मैंने डंके की चोट पे कहा है, और न हमें दुश्मन देश। मैं पहला ही शख्स रहूं, लेकिन डंके की चोट पे कहता हूं कि हमें नहीं चाहिए देशद्रोहियों का वोट, हमें नहीं चाहिए दुश्मन देश पाकिस्तान प्रस्त का वोट। कम्युनिस्ट पार्टी को चाहिए क्या, महागठबंधन को चाहिए क्या, ये डंके की चोट पर वो भी बताए।
कल tejashwi yadav ने पूर्णिया में सभा में कहा कि या तो आर जे डी को वोट दीजिए, नहीं तो एन डी ए को वोट दीजिए। इसके
मैंने पहले भी कह चुके हैं कि अब महागठबंधन tejashwi yadav हार स्वीकार कर चुके हैं, इसीलिए ऐसी बात उन्होंने कहा है। मुझे खुशी है वो मेरे लिए अपील कर रहे हैं, अपनी हार स्वीकार कर।
अकबरुद्दीन ओवैसी दोनों भाइयों ने कहा कि हिंदू ज्यादा बच्चा पैदा करते हैं। भाजपा के कई बड़े नेताओं को कहा कई भाई बहन हैं, और उन्होंने घुसपैठियों को संपदा पर भी बोला है।
देखिए, ओवैसी ब्रदर्स और सारे लोगों को मैं चुनौती के साथ कहता हूं कि इस चुनाव में घोषणा करे कि जनसंख्या नियंत्रण कानून हम लाएंगे, तो मैं समझ लूं कि अधिक बच्चे पैदा करने वाले लोग समूह को समर्थन नहीं करते।
ओवैसी ने कहा है कि मोदी हिटलर शाही है। वहीं कांग्रेस जो नेता है वो कह रहे हैं कि हमारी अगर सरकार आती है तो पूरे इंडिया में जनसंख्या की जो है कानून लागू करेंगे।
कौन?
ओवैसी ने कहा है कि मोदी हिटलर शाही है।
नहीं नहीं, हिटलर शाही, मोदी अगर हिटलर शाही होते तो ओवैसी की जुबान खुलती, भारत माता को गाली देते।
राहुल गांधी ने
राहुल गांधी ने ट्वीट किया है कांग्रेस प्रत्याशी के नामांकन रद्द होने के बाद कि मोदी जी तानाशाह है और ये संविधान खत्म करने की ओर एक कदम है।
मोदी लोकतंत्र के सबसे बड़े प्रहरी है, जिन्होंने गरीबों को ताकत दी है बाबा साहेब अंबेडकर के संविधान के अनुसार।